Hi everyone, welcome to Achievers Academy. आज chemical reaction and equation chapter का लास्ट टॉपिक हम कवर करेंगे, that is corrosion and rancidity. So let's see. So now let's start with the topic corrosion and rancidity. हमने पिछले वीडियोस में अपने सारे रिएक्शंस देख लिए इस चैप्टर के। अभी हमारा लास्ट टॉपिक बचा है, इसको ध्यान से देखना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, CORROSION AND RANCIDITY। तो पहले हम बात करते हैं CORROSION की, ठीक है। CORROSION क्या होता है? देखो, जब भी जो मेटल होता है ना, उस पर जो हमारे सराउंडिंग में जो मॉइस्चर है या जो गैसेस हैं उनका रिएक्शन होता है, और उस रिएक्शन की वजह से क्या होता है, उसकी सरफेस की जो शाइन है वो ख़त्म होने लगती है। आप देखते हो कि जब भी आप कोई मेटल ऑब्जेक्ट लेकर आते हो घर में, चाहे वो आयरन का है या फिर और मेटल है, कॉपर एंड सिल्वर, तो क्या होता है कि कुछ समय बाद देखोगे आप उसकी शाइनिंग ख़त्म होती जाती है। तो चलिए देखते हैं कि डेफिनेशन क्या लिखना है हमको इसकी। When a metal is attacked by substances around it such as moisture and acid, ठीक है, मॉइस्चर यू नो दैट जब एयर में मॉइस्चर है, और एसिड्स क्योंकि जो मॉइस्चर है उसके साथ बहुत सारी गैसेस मिलकर कुछ एसिड बनाते हैं, तो ये सब मिलकर क्या करते हैं, जो मेटल की सरफेस है उसको ख़त्म करते हैं, ख़राब करते हैं। So it is said to corrode and the process is called corrosion. तो यही हम कहते हैं कि मेटल कॉरोड हो रहा है, ख़राब हो रहा है, और इसी प्रोसेस को हम CORROSION कहते हैं, ठीक है। तो रस्ट जो एग्जाम्पल्स हम देखते हैं यहाँ पर, एग्जाम्पल्स ऑफ CORROSION, सबसे पहले हम आते हैं आयरन पर। आयरन का ये जो आप देख रहे हो एक एग्जाम्पल, यहाँ पर क्या है आपके पास, ये दो पिक्चर्स हैं जिसमें आपके ये एक न्यू है चेन और ये न्यू चेन है, और ये आपकी जब चेन पे रस्ट लग गई है, तो ये दोनों आप देख रहे हो ना कितना बड़ा डिफरेंस है। तो ये क्या है, ये बिल्कुल जब आप नई लाए हो और यदि आपने इसको ऐसे ही छोड़ दिया मॉइस्चर में और खुला छोड़ दिया या इसकी केयर नहीं ली, तो इसका ये कलर आ जाता है। ये कलर क्या है आपका, रेडिश ब्राउन फ्लेकी सब्सटेंस होता है, रस्ट लग जाती है, ठीक है। ये क्या है आपकी रस्ट है, और रस्ट क्या है बेसिकली रेडिश ब्राउन फ्लेकी सब्सटेंस इसको आप कहते हैं। और ये कुछ धीरे धीरे करके ये आयरन आर्टिकल को खाता जाता है, ठीक है। तो जो आयरन आर्टिकल्स हैं आप देखते हो कि in the beginning they shine, जब आप इसको ला रहे हो बाजार से, मार्केट से खरीद कर लाते हो, तो क्या होता है, they shine when they new but get coated with the reddish brown powder. तो ये रेडिश ब्राउन पाउडर क्या है, यही रस्ट है, यही वो फ्लेकी सब्सटेंस है, ठीक है।
When left for some time this process is called rusting of iron. तो इसी को हम क्या कहते हैं, रस्टिंग ऑफ आयरन कहते हैं। तो आयरन के केस में रस्टिंग हो गई आयरन की। तो इसके लिए आपको मालूम है कि जो आयरन की रस्टिंग है इससे कितना नुकसान होता है हमारे यहाँ, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आप देखो यदि हमारी इकोनॉमी में जो हमारे जो कंट्री की इकोनॉमी है उस पर भी इसका अफेक्ट होता है। कैसे होता है? क्योंकि आपको पता है बहुत सारे फैक्ट्रीज और मशीन्स होती हैं जो आयरन की बनी होती हैं, ब्रिजेस हैं, रेलवे ट्रैक्स हैं, बहुत सारे ऐसे आइटम्स हैं जो कि आयरन के बने होते हैं। और उसकी वजह से क्या होता है कि कुछ समय बाद जब उन पर रस्ट लग जाती है और वो ख़राब होने लगते हैं तो उनको रिप्लेस करना होता है, और जब रिप्लेस करना होता है तो डेफिनेटली किस पे अफेक्ट आएगा, इकोनॉमी में। उसी तरह से यदि आप घर में देखो तो बहुत ही एक कॉमन से एग्जाम्पल है, हर घर में होता है, तवा और कढ़ाई जनरली लोहे के यूज़ होते हैं, और बल्कि रिकमेंड किया जाता है कि आप सब्जी कढ़ाई में बनाइए जिस जो लोहे की हो। लोहे की कढ़ाई क्यों रिकमेंड की जाती है? क्योंकि उससे आपको आयरन मिलता है। तो मैं यहाँ पर आपको ये भी एक सजेशन दे रही हूँ कि आपको ये नहीं है कि उसको रिप्लेस कर देना है कि उसमें तो रस्ट लग जाती है, जंग लग जाता है, उसको मेंटेन करना होता है, प्रॉपर रखना होता है, लेकिन उसमें बना हुआ खाना आपके लिए न्यूट्रिशियस होता है क्योंकि उसके अंदर आयरन भी ऐड हो जाता है जो कि हमें जनरली नहीं मिलता है। ठीक है, तो हम घर में देखते हैं। अब यदि आपने किसी तवे या कढ़ाई को जो लोहे की है और आपने उसको बहुत समय तक यूज़ नहीं किया तो आप देखोगे कि उस पर रेडिश ब्राउन कोटिंग हो रही है। ये क्या है? रेडिश ब्राउन कोटिंग रस्ट है। उसी तरह से आप देखते हो जो कूलर के स्टैंड होते हैं, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो जनरली बहुत सारे घरों में आप देखते हो यूज़ होती हैं। तो वो स्टैंड भी यदि आपने ऐसे ही रख रखा है, उसको पेंट नहीं किया है, तो वो रस्ट लग जाती है उस पर। तो अब रस्ट लगती है तो उसका कुछ प्रिवेंशन तो होता ही है। तो क्या प्रिवेंटिंग मेजर्स लिए जाते हैं to prevent the iron from rusting? तो यहाँ पर कुछ आपको मैंने बता रही हूँ यहाँ पर कि किस तरह से आप इसको या किस तरह से आयरन को, आयरन आर्टिकल्स को रस्टिंग से बचाया जाता है या क्या प्रोसीजर्स हैं। तो बहुत सिंपल है। यदि आपने देखा है कि घर में जो कूलर का स्टैंड जो मैंने अभी एग्जाम्पल लिया था उस पर हम क्या करते हैं, पेंट कर देते हैं। तो एक तो हो गया आपका पेंटिंग ऑफ आयरन आर्टिकल। भाई कोई भी आयरन आर्टिकल है आपने उसको पेंट कर दिया, जो आपके विंडोज़ के जो ग्रिल्स होते हैं, बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स हैं, घर में लोहे का गेट होता है, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, तो आप ऐसे ही तो नहीं छोड़ते हो ना, आप उसको पेंट करते हो, उससे ब्यूटीफुल तो लगते ही, साथ में उसकी लाइफ बढ़ती है। यदि कोई ऐसे ही छोड़ देगा तो क्या होगा, कुछ समय बाद वो रस्ट लग करके ख़राब होता जाएगा। तो पेंटिंग ऑफ आयरन आर्टिकल ना तो केवल उसको एक अच्छा लुक देती है बल्कि उसकी लाइक उसको रस्टिंग से बचाती है। दूसरा क्या है, ऑयलिंग एंड ग्रीजिंग। अब जो मशीन पार्ट्स हैं, मशीन पार्ट्स में ऑयलिंग और ग्रीजिंग की जाती है। क्यों की जाती है? क्योंकि ऑब्वियसली ये सब लोहे के बने होते हैं, आयरन के बने होते हैं। यदि ये नहीं किया जाएगा ऑयलिंग और ग्रीजिंग तो क्या होगा, कुछ समय बाद रस्ट लग जाएगी और वो वैसे ही फिक्स हो जाएंगे, कुछ उसमें मूवमेंट नहीं होगा, उसका जो उसमें जितने भी मूवमेंट्स हैं, जो भी उसके वर्क हैं आप कह सकते हो, वो वर्क नहीं कर पाएंगे सही से। Coating of iron with chromium, बहुत सारे इस तरह के ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो कि आयरन के होते हैं, लेकिन उस पर क्रोमियम की कोटिंग की जाती है। तो क्रोमियम की कोटिंग क्यों की जाती है? जिससे कि उस पर रस्टिंग ना हो, रस्ट ना लगे। एक होता है galvanizing the iron pipes use for water supply. Galvanization एक प्रोसेस होती है जिसमें आयरन ऑब्जेक्ट को आप रस्टिंग से बचा सकते हो। और ये जो प्रोसेस है ये आप अभी अगले चैप्टर में एक में पढ़ोगे, मेटल नॉन मेटल में। तो गैल्वनाइजेशन में क्या होता है आपका कि जो आयरन ऑब्जेक्ट है वो यदि इवन इसमें जिंक से कोटिंग होती है और यदि जिंक कहीं पे स्क्रैच से हट भी गया है तो भी उसका इफेक्ट रहेगा, even it will protect the iron from rusting. तो जो वाटर पाइप, जो वाटर सप्लाई के लिए जो आयरन पाइप्स होते हैं, आप देखते हो कि वो कभी ख़राब नहीं होते, उस पर जंग नहीं लगती है, उस पर रस्ट नहीं लगती है। तो क्यों नहीं लगती है? क्योंकि उस पर वो गैल्वनाइज्ड होते हैं। अब हम कॉपर की बात करते हैं। Copper metal gets tarnished after some time with a coating of green colour. Copper पे किस कलर की कोटिंग आ जाती है? ग्रीन कलर की, जो आप ये देख रहे हो इस पिक्चर में, इमेज में, ठीक है। जब आप लाए बहुत नया ऑब्जेक्ट लेकर आए, कई बार लोग आजकल बहुत सजेशन करते हैं, बहुत सजेस्ट करते हैं इस चीज़ को कि हमको कॉपर के बर्तन में आप पानी पीजिए, लाइक ग्लास, बॉटल, जग, ये सब यूज़ किया जाता है घरों में। तो इसको बहुत, इसकी मेंटेनेंस क्या चाहिए, इसको बहुत क्लीन किया जाता है। यदि आप नहीं क्लीन करोगे तो ये कुछ इसी तरह से दिखने लगेगा जैसे ही है, इतना डल, इतना ख़राब। तो उसके लिए क्या करना होता है कि उसको आपको डेली प्रॉपरली क्लीन करना होता है, क्योंकि आप जब नया लाए हो बहुत शाइन करता है, लेकिन कुछ समय बाद आप देखोगे even you are cleaning it daily, तब भी यदि उसमें आप देखोगे कि इस तरह का डलनेस आ जाती है और ये ग्रीन कलर के पैचेस भी दिखते हैं। तो ये ग्रीन कलर क्या है? ये होता है आपका because of the formation of copper carbonate, ठीक है। ये कॉपर कार्बोनेट क्यों है बना, देखो कार्बोनेट, क्योंकि इसमें ऐसा होता है कि जो मेटल कॉपर है ना, वो किससे रिएक्शन कर रहा है आपका, कार्बन डाइऑक्साइड से, ठीक है। तो उससे क्या कॉपर कार्बोनेट बना है जिसकी ये ग्रीन कलर की लेयर होती है। अब हम बात कर लेते हैं सिल्वर की। सिल्वर भी क्या होता है, आपके घर में कुछ पुराने कॉइन्स होंगे, सिल्वर की ज्वेलरी होगी आपकी मदर की, आप देखो कि कुछ समय यदि उसको छोड़ दिया है, नहीं उसको क्लीन किया अच्छे से, तो क्या होगा, वो ब्लैक होगा। ये दो सिल्वर स्पून दिखाया मैंने आपको, इसमें आप देख सकते हो कि ये वाला सिल्वर स्पून क्या है, ये कोरोड हो चुका है, मीन्स इस पर एक ब्लैक कलर की, आप देखोगे सिल्वर बहुत डल हो जाता है, जितना वो शाइन करता है ना व्हेन इट इज़ न्यू, उतना ही वो डल भी हो जाता है। तो वो डल क्यों होता है? क्योंकि उस पर ब्लैक कलर की कोटिंग हो जाती है। और ये ब्लैक कोटिंग क्या है यहाँ पर? ये होती है आपकी सिल्वर सल्फाइड, ठीक है। ये सल्फर से रिएक्ट करता है और सिल्वर सल्फाइड बनाता है। तो सिल्वर सल्फाइड की जो लेयर है ना, वो ही आपके सिल्वर ज्वेलरी पर होती है। तो ये आपका सिल्वर का हो गया। तो सिल्वर, कॉपर और आयरन, ये तीन आपने देख लिया है कि किस तरह से इनमें आपका जो CORROSION होता है वो होता है, ठीक है। अब हम देखते हैं RANCIDITY। बच्चों अब हम बात करते हैं RANCIDITY की। RANCIDITY क्या होता है? Rancidity is the process where fats and oils in food get oxidized on exposure to air and this results in the food spoilage. ठीक, समझ में आ रहा होगा क्या होता है RANCIDITY। ये एक टर्म है जो हमें यूज़ करनी है यहाँ पर कि फूड रैंसिड हो गया या RANCIDITY हुई है। तो वो क्या होता है बेसिकली कि जो आपका फूड है, जो ऑयली फूड है, ठीक है, यहाँ पर हम कौन से फूड की बात कर रहे हैं, जो आपका ऑयली फूड है। तो जो ऑयली फूड होता है वो जब ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आता है, ठीक है ना, एयर की ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आएगा तो क्या होगा, ऑक्सीजन उसके साथ में रिएक्ट करेगा और ये ऑक्सीडाइज हो जाएगा। जब ये ऑक्सीडाइज हो जाएगा तो क्या होगा, इससे फूड का टेस्ट आपके ख़राब हो जाएगा। अब जो आप बाज़ार से नमकीन है, चिप्स है लाते हो या कई बार घर में भी प्रिपेयर करते हो और उसको आपने स्टोर सही से नहीं किया तो क्या होगा, कुछ समय बाद आपको उसका टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। तो टेस्ट क्यों ख़राब होता है? क्योंकि जो ऑयल है फूड में वो ऑक्सीडाइज करता है। कैसे ऑक्सीडाइज करता है? Because of the oxygen in air. क्योंकि जब आपने उसको ठीक से स्टोर नहीं किया तो एयर उसके अंदर एंटर करेगी, जो भी आपका कंटेनर है, और जब एयर उसमें एंटर करेगी तो वो ऑक्सीजन एयर में, और ऑक्सीजन होने की वजह से फूड आपका ऑक्सीडाइज हो जाएगा। तो हमें करना क्या है कि किस तरह से हम इसको प्रिवेंट कर सकते हैं कि RANCIDITY ना हो, यानी कि हमारा फूड ख़राब ना हो। तो उसके लिए यहाँ पर कुछ मैंने प्रोसेसेस आपको दिए हैं। एक तो एंटीऑक्सीडेंट को यूज़ किया जाता है फूड में, और उसकी वजह से हम जो ऑयली फूड है, जिस फूड के अंदर हमारे फैट और ऑयल है, उसको हम RANCIDITY से बचा पाते हैं। तो adding antioxidant foods containing fats and oils prevents rancidity. ये तो हो गया आपका एक पॉइंट।
सेकंड, जो आप ये देख रहे हो चिप्स का पैकेट, तो ये चिप्स के पैकेट तो कितने कितने पुराने होते हैं मार्केट में, आपके डेट लिखी रहती है कि ठीक है मैन्युफैक्चर डेट ये एक्सपायरी है। तो अब इतने लंबे समय तक ये कैसे चलते हैं? ये जो नमकीन के पैकेट भी आते हैं बाज़ार में, इवन और भी जो स्नैक्स मिलते हैं ऑयली और फिंगर चिप्स वगैरह जो भी मिलते हैं, वो सब कैसे उसमें प्रोटेक्टेड रहते हैं आपके पैकेट के अंदर। और जब आप पैकेट खोल के यदि आप छोड़ दोगे ना तो एक दिन बाद ही वो आपको उसका टेस्ट ख़राब लगेगा यदि आपने उसको पैकेट में ऐसे ही छोड़ दिया, खुला है पैकेट। क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर होती है आपकी नाइट्रोजन गैस, ठीक है। तो हम क्या समझे इससे कि जो नाइट्रोजन है वो इनर्ट है नेचर में, ये इनर्ट है नेचर में, तो क्या होगा, ये ऑक्सीजन से रिएक्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो ऑक्सीजन से रिएक्ट नहीं होगा तो ये चिप्स का टेस्ट आपका प्रॉपर रहता है। ये जो भी आपके नमकीन इस तरह से पैकेट में होते हैं जिसमें कि नाइट्रोजन गैस फिल की जाती है, जनरली ये नाइट्रोजन आपकी फिल कर जाती है चिप्स के पैकेट में। आप देखते हो बहुत फ्लफी होता है पैकेट, तो स्पेशली इसमें नाइट्रोजन गैस फिल की जाती है। तो packaging of fat and oil containing foods in nitrogen gas prevents rancidity. तो ये हमारा एक और आपका प्रिवेंटिव मेजर हो गया कि किस तरह से आप फूड को RANCIDITY से अवॉइड प्रोटेक्ट कर सकते हो। थर्ड हो गया स्टोरिंग। अब घर में हम क्या कर सकते हैं, कोई नाइट्रोजन में तो हम रखेंगे नहीं, एंटीऑक्सीडेंट भी नहीं लाएंगे ऐड करने के लिए। तो हमारे पास दो ऑप्शंस होते हैं जब हम घर में किसी फूड को अपने स्टोर करते हैं जो कि ऑयली फूड है, हम या तो उसको एयर टाइट कंटेनर में रखते हैं, और ये कुछ फूड्स ऐसे होते हैं जिनको हम रेफ्रिजरेटर में भी स्टोर करते हैं। Storing food in air tight containers can avoid rancidity and storing food in a refrigerator can hold back rancidity. तो ये कुछ मेथड्स हैं जिससे हम RANCIDITY को प्रोटेक्ट करते हैं। तो बच्चों ये क्वेश्चंस आते हैं आपके, write the definition of rancidity, what is rancidity, how can you prevent the food from rancidity, तो इस तरह से आते हैं। बहुत सिंपल टॉपिक है, पर आप इस तरह से इसके आंसर कर सकते हो। और RANCIDITY की डेफिनेशन आपने देखी ली यहाँ पर, उम्मीद है समझ में आ गया होगा टॉपिक अच्छे से, corrosion and rancidity both. So keep watching the videos, thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में।